अनिता भोई, उम्र अरतीस साल, पेट के लगातार दर्द और बुखार से परिशान रहती थी. सोनोग्राफी के रेपोर्ट्स के अनुसार, ट्यूमर उनके गर्भाशे में था. विशेशग्यों के अनुसार, ट्यूमर कैंसर का था. गांट 6.2 से 5.3 सेंटीमीटर बड़ी थी. उन्होंने ट्यूमर को निकालने की सरजरी करवाई और दो कीमो थेरेपी भी करवाई. एक साल तक उनकी तब्यट ठीक रही, पर एक साल बाद उनको फिर से परिशानी होने लगी. कीमो लेने के कुछ दिन तक आराम रहा, लेकिन उसके बाद परिशानी फिर से शुरू हो गए. उनकी कमजोरी बढ़ने लगी और वजन कम होने लगा. उनका हेमोगलोबिन लेविल 7.5 हो गया और प्लेट लिट का आकड़ा सिर्फ 27,000 रह गया. विशिशग्यों के अनुसार उनकी बिमारी लिवर तक पहुँच चुकी थी. उन्होंने अक्टूबर दोज में फिर से सर्जरी करवाई. पर दुरभागय वश उससे कोई फर्क नहीं पड़ा. फिर से गरभाशे का और गाट का ओपरेशन हुआ. फिर धीरे धीरे दो महीने ठीक लगने के बाद लिवर में जन्तू फिर फैल गए. फिर से परेशानी शुरू हुई. उन्होंने Modern Homeopathic Curative Line of Treatment लेना शुरू किया. खबरों में देखा था और Modern Homeopathic Curative Line of Treatment के बाद दो महिनों में ही फर्क महसूस होने लगा. उन्होंने नियमित खाना भी शुरू किया. दो महिनों में उनकी दवाओं से हमें काफी फर्क महसूस हुआ. आज मेरी पतनी की तबियत एकदम अच्छी है. के रिपोर्ट्स के अनुसार उनकी बिमारी कम हुई है और उनका एनेमिया भी कम हुआ है. उनका वजन बढ़ा है और हेमोगलोबिन और प्लेटलेट काउंट भी नौमिल हुए है. मैं जब हमने सोनोग्राफी करवाई, तब उस सोनोग्राफी में हमें जानने को मिला था कि कैंसर जैसी बिमारी नौर्मल हो गई है और उन दवाईयों से किसी भी तरह का दुष्प्रभाव हुआ नहीं है. सर विजे कुमार माने इनकी दवाईयों से मुझे दो ही महिनों में पूरा आरा मिला है, जिनको भी ये बिमारी है, उन्हें सर से मिलकर उनकी सला लेनी चाहिए. श्री मती भोए, मौडरन होमियोपेथी क्यूरोटिव लाइन ओफ ट्रीटमेंट के बाद अब एक सामान्य और खोशाल जिन्दगी जी रही है.